नमस्कार, खटपट निउस में आप सभी दर्शकों का स्वागत हैं, मैं हूँ आपके साथ अपूर्वा से आई जानते हैं प्रदेश के दिनभर की बड़ी खबरे फटाफट अंदाज में मुखे मंतरी पुपेश बगेलास दो दिवस्य दौरे पर महरास्ट रुमाना हुए इस दौरान राइपूर एरपोर्ट पर मीडिया से बात करते हुए मुखे मंतरी ने बजट के तैयारियों को लेकर बयान दिया मुखे मंतरी ने कहा कि 15-21 जनवरी तक बजट को लेकर मंतरियों से चर्चा करेंगे इसके अलावा हम हर वर्ग के लोगों के साथ चर्चा कर बजट बनाएंगे कुरोना के कारण सभी की प्रात्मिक्ताएं बदली है आम जनों के साथ सरकार की प्रात्मिक्ताएं बदली है बीजबी के राजसभा सांसद और चतिसगर के वरिष्ट आदिवासी नेतार राम विचार नेताम ने एक ट्वीट के जरीए वीडियो शेयर कर कॉंग्रेस नेतित्र से सवाल किया है राजधानी रायपूर में कॉंग्रेस पार्शद ने अपनी साथियों के साथ मिलकर एक यूवक और उसकी मा को सरयाम पीटा था वीडियो जारीकर नेताम ने इस घटना की भट सन्ना की है केंडर सरकार की तलब से 36 गड़ को 3,23,000 वैक्सिन भेजने को स्विक्रिती दी गई है वहीं आज कोरोना वैक्सिन की पहली खेप में राजधानी रायपूर पहुंच चुकी है 27 काटून वैक्सिन के पहली लॉट में पहुंचे है एरपोर्ट से स्टेट वैक्सिन सेंटर के लिए रवाना हो चुकी है मुखेमंत्री भुपेश बगेल आज से महराष्ट के दो दिवसे प्रवास पर रहेंगे महराष्ट रवाहना होने से पहले सीम भुपेश बगेल ने बिजपी नेताओ को आड़े हाथो लिया है दरसल केंदर सरकार ने गोवर से बना पेंट लॉंच किया है इस पर सीम भुपेश का बयान सामने आया है सीम ने कहा कि केंदर सरकार को जितना गोवर चाहिए हम देंगे हमारा गोवर खरीदी का सिस्टम बना हुआ है कि इंदर सरकार हमारी योजनाओं का अनुसरन कर रही है तो यह थी प्रदेश की आज की कुछ बड़ी खबरे आगे अबडेट्स के लिए बने रही है हमारे चैनल के साथ YouTube में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और Facebook में हमारे पेज को Like जरूर करें